आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, CHEMISTRY, PHYSICS और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Question is आपको करेक्ट IUPAC नेमिंग जो है ऑफ द फॉलोइंग hydrocarbon करनी है कि क्या होगी, राइट। सो ये hydrocarbon है जिसकी आपको क्या IUPAC नेमिंग करनी है, फाइन। सो आपको समझना होगा, अगर मैं बात करती हूँ IUPAC सिस्टम की, सो आपका IUPAC सिस्टम एक ऐसा सिस्टम होता है जिसमें हम क्या करते हैं, नेमिंग जो होती है किसी भी ऑर्गेनिक कंपाउंड की हम क्या करते हैं, करते हैं, फाइन। सो उसके, उसकी नेमिंग करने के लिए कुछ रूल्स होते हैं हमारे पास। सो पहला रूल ये कहता है कि आपको पेरेंट चेन जो होती है वो आपको आइडेंटिफाई करनी होती है, एंड आपकी पेरेंट चेन वो होती है जो आपकी कंसिस्ट करती है मैक्सिमम नंबर ऑफ, जो आपकी कंसिस्ट करती है maximum number of carbon atoms को, राइट। सो वो बेसिकली आपकी क्या होती है, पेरेंट चेन होती है, क्लियर। सेकेंड आपको यहाँ पर क्या होता है कि इस पेरेंट चेन में आपको सब्सटीट्यूएंट्स एंड आपके फंक्शनल ग्रुप्स जो होते हैं वो बेसिकली आपको क्या है आइडेंटिफाई करने होते हैं, एंड उसी के बेसिस पे आपको पेरेंट चेन भी आइडेंटिफाई करनी होती है। इस तरीके की आपके सब्सटीट्यूएंट एंड फंक्शनल ग्रुप्स को हाईएस्ट प्रायोरिटी मिले, राइट, हाईएस्ट आपकी क्या मिले, प्रायोरिटी मिले, एंड लोएस्ट इनको क्या मिलना चाहिए, लोकेटर, राइट, लोएस्ट क्या मिले, लोकेटर, क्लियर। अब देखो अगर मैं यहाँ पे बात करती हूँ आपका ये जो ऑर्गेनिक कंपाउंड है, सो अगर मैं इसमें, अ, आपका देखो ऑर्गेनिक कंपाउंड में यहाँ पर ड्रॉ करती हूँ C H three, C H, C H three, C H two, C H two, C H, C H three, C H, C H three, C H two, C H three. So देखो मुझे यहाँ पर क्या है, सबसे पहले नंबरिंग स्टार्ट करनी होगी। सो देखो नंबरिंग आप इस साइड से स्टार्ट करोगे, one two three four five six seven eight, right. So इस इस साइड से नंबरिंग स्टार्ट करोगे, सो आपकी हर सब्सटीट्यूएंट को क्या है, लोएस्ट नंबर मिलेगा, राइट। क्योंकि अगर आप इस साइड से करते हो तो आपका क्या होगा, one two three four five six seven eight, right. Eight carbon atoms की तो चेन होगी, बट आप देखोगे, देखो यहाँ पर एक सब्सटीट्यूएंट को मिल रहा था थ्री, फोर और सेवन, राइट। तो अगर मैं इस वे में जा रही थी, इस वे में अगर मैं जाती हूँ, सॉरी इस वे में सबसे पहले मैं गई थी तो मुझे सब्सटीट्यूएंट्स को मिल रहा था थ्री, फोर और सेवन, राइट। फिर जब मैं लेफ्ट टू राइट गई, अगर आप देखोगे अगर मैं लेफ्ट टू राइट जाती हूँ तो मुझे क्या मिल रहा है, सेकंड मिल रहा है, फाइव मिल रहा है और सिक्स मिल रहा है, राइट। सेकंड हो गया, फाइव हो गया और सिक्स हो गया, राइट। अब देखो अगर आपको देखना है कि किसको, किसको हम प्रेफर करेंगे, हम, अ, राइट टू लेफ्ट वाली देखेंगे या लेफ्ट टू राइट वाली। तो देखो आप कैसे देखोगे, थ्री और टू में सबसे छोटा नंबर कौन सा है आपका, टू का। फोर और फाइव में छोटा नंबर क्या है, फोर, और सेवन और सिक्स में कौन सा है, सिक्स, राइट। सो मतलब दो पोजीशंस को छोटे नंबर मिल रहे हैं, सो इट मीन्स आपकी लेफ्ट टू राइट वाली प्रेफर होगी, राइट। सो इनिशियली मैंने बोला था right to left, so no, आप इस मेथड से चेक कर लेना, ये ज्यादा कन्वीनियंट रहेगा। सो इससे हमें पता लगा कि लेफ्ट टू राइट वाली जो होगी वो हमारी ज्यादा प्रेफर होगी, right. So left to right ही हम कंसीडर करेंगे। अब देखो, अब मैं यहाँ पर अगर मैं बात करती हूँ, सो कैसे लिखोगे, आपका जो पेरेंट नेम होगा वो क्या हो जाएगा, क्योंकि एट कार्बन एटम्स की चेन है, Right so eight carbon atoms की चेन है सो पेरेंट नेम हो जाएगा ऑक्टेन क्योंकि कोई अनसेचुरेशन भी नहीं है। प्रीफिक्स आपका ऑक्ट लगेगा बिकॉज़ आठ कार्बन एटम्स है। एन आपका इसलिए लग रहा है क्योंकि आपका ये एल्केन है, कोई अनसेचुरेशन नहीं है। एंड अब मैं अगर IUPAC नेमिंग की बात करूँगी तो इसमें आपको बस सब्सटीट्यूएंट्स की पोजीशन और उसके नेम ऐड करने हैं। सो आप बोलोगे एक सेकंड पर है, एक फाइव पर है और सिक्स पर है और सारे के सारे आपके क्या मिथाइल ग्रुप्स हैं। सो ये हो जाएगा ट्राई मिथाइल ऑक्टेन राइट सो ये करेक्ट नेम होगा। सो, आप ये कहोगे कि आपका देखो टू फाइव सिक्स आपके नंबर्स हो गए जिनको हम कॉमा से रिप्रेजेंट करते हैं फिर हाइफन आता है लोकेटर और उसके नेम के बीच में। ट्राई इसलिए लगाए क्योंकि हमारे पास क्या आता है तीन मिथाइल ग्रुप है राइट सो ये आपका करेक्ट IUPAC नेम होगा। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।